जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज का यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको दो तरह से ब्याज निकालने के लिए सिखाया जाएगा। क्योंकि आप सभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं मैक्सिमम लोग गांव के ही होंगे, तो गांव का जो ब्याज चलता है उसका हिसाब करना और बैंक में जो पैसा आप जमा करते हैं, बैंक का अकाउंट में जो आपका पैसा रहता है, तो बैंक के द्वारा भी कुछ ब्याज आपको दिया जाता है, तो bank ka byaj kaise nikala jata है उस चीज़ को भी बताया जाएगा। तो पहला में आपको बताया जाएगा कि gaw ka byaj ka hisab karna, दूसरा में bank ka byaj ka hisab karna, ठीक है। दोनों को अलग अलग सवाल के द्वारा आपको समझाया जाएगा। यहाँ पर दो सवाल लिया गया है। पहला नंबर में आपको गाँव का ब्याज निकालने के लिए बताया जाएगा, पहला नंबर में गांव का ब्याज, ठीक है, और दूसरा में क्या, दूसरा में आपको bank ka byaj निकालने के लिए बताया जाएगा। तो आप इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए, क्योंकि आपके लिए बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है। बहुत लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं होती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर यदि आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नीचे लाल कलर का बटन सब्सक्राइब का दिया हुआ है, उसे दबा के जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो लेकर के आऊँगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगा। तो पहला नंबर सवाल में देखिए, जिसमें कि गाँव का ब्याज निकालने के लिए कहा गया है। तो इसमें सवाल जो पूछा गया क्या है कि अठारह हज़ार रुपया का पाँच प्रतिशत ब्याज दर से, कितना, पाँच प्रतिशत ब्याज दर से छः माह का ब्याज क्या होगा, इस सवाल को हम लोग को बना करके दिखाना है। देखिए गांव में जो ब्याज चलता है, महाजनी प्रथा गांव में अभी भी चल रहा है, तो वहाँ पर जो ब्याज में लगाया जाता है तो वहाँ पर मासिक ब्याज को जोड़ा जाता है। तो इसका मतलब हम लोग को यह समझना है, यह जो दर दिया हुआ ये क्या दिया हुआ है, महीना के हिसाब से दिया हुआ है। तो गांव का ब्याज निकालने के लिए कोई झंझट नहीं है, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट या नहीं है सवाल, तो इसको आप एक स्टेप में निकाल सकते हैं। कैसे, देखिए, तो इसका जब गांव का ब्याज निकालना होगा, गांव का ब्याज यहाँ पर सिंपली सा लिखते हैं, यहाँ ब नहीं वो होगा गांव का ब्याज। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जितना भी चीज़ दिया हुआ सभी को आपस में गुणा कर दीजिए, एक सौ से भागा कर दीजिए, आपका ब्याज निकल जाएगा। तो यहाँ पर है अठारह हज़ार, अठारह हज़ार और ये गुणा में पाँच गुणा में छः, ये दिया हुआ है। और आपको क्या करना है, एक सौ से भागा कर देना। ये जब इसको आप कैलकुलेशन कर लेंगे आपका ब्याज निकल जाएगा, ठीक है। इसको सिर्फ कैलकुलेशन करना है। चलिए करके देखते हैं। यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो ऊपर नीचे कट जाएगा। यहाँ पर आप सभी को गुणा कर लेना है। क्या करेंगे, एक सौ अस्सी गुणा पाँच करेंगे तो अठारह गुणा पाँच करेंगे तो नब्बे, अठारह पंचे नब्बे होता है। एक जीरो पहले से लगा हो तो एक जीरो लगा दीजिए, गुणा में छः बच गया तो गुणा में छः लिखते हैं। चूँकि नीचे कुछ नहीं बचा हुआ है तो यहाँ पर नीचे में कुछ नहीं होगा। तो अब नौ को छः से गुणा कीजिए, नौ छः के चौवन, ये हो गया चौवन, दो जीरो यहाँ पर पहले से है तो दो जीरो और लगा देंगे यहाँ पर। तो चौवन सौ रुपया जो है ब्याज निकला, कितने दिनों का, छः माह का ब्याज, ठीक है। ये गांव का ब्याज है। और अब आप यदि बैंक का निकालना चाहेंगे तो बैंक का समझिए कैसे निकाला जाता है। तो बैंक का निकालने के लिए देखिए, बैंक में आपको चक्रवृद्धि ब्याज चलता है। कैसा, चक्रवृद्धि, चक्रवृद्धि कहने का मतलब यह ये हुआ कि ब्याज पर ब्याज चलता है। और गांव में जो चलता है वो क्या चलता है, गांव में चलता है आपका साधारण। क्या चलता है, साधारण। इसमें ब्याज में ब्याज नहीं लगाया जाता है ना। इसमें जो मूलधन दिया जाता है, जैसे अठारह हज़ार रुपया दिया गया था, ये मूलधन इसी पर हमेशा ब्याज कैलकुलेट होता है, मतलब इसी पर गिनती होता है ब्याज। लेकिन क्या होता है कि जब बैंक में इसी पैसा को रखते हैं, जैसे पहला साल आपको दस हज़ार में एक सौ रुपया ब्याज प्राप्त हुआ, तो अब क्या होगा, अगला साल दस हज़ार एक सौ में आपको ब्याज होगा प्राप्त, ठीक है, सॉरी ये इस तरह से होगा, दस हज़ार एक सौ में आपको ब्याज देगा। और गांव में क्या होगा, दस हज़ार में ही हमेशा हर साल ब्याज चलते रहेगा। तो यहाँ पर जस्ट उल्टा चलता है और इसका जो फार्मूला होता है वो अलग होता है, गांव का ब्याज से बिल्कुल अलग होता है। कैसे, इसका फार्मूला आप हमेशा याद रखिएगा। देखिए इसका फार्मूला ये होता है कि मिश्र धन बराबर, मिश्र धन बराबर, इसका ब्याज का डायरेक्ट कोई फार्मूला नहीं होता है, ठीक है। मिश्र धन, मिश्र धन कहने का मतलब क्या होता है, मिश्र धन होता है क्या, ये मूलधन जोड़ ब्याज होता है, मूलधन जोड़ ब्याज, इसी को मिश्र धन कहते हैं, इसी का मिश्रित रूप मिश्र धन कहलाता है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है क्या, P into one plus, sorry ये वन है, one plus R by hundred to the power N. अब आपको बताएंगे यहाँ पर कि P क्या है, आर क्या है, एन क्या है। तो P को हम लोग कहेंगे क्या, P को कहेंगे मूलधन, क्या कहेंगे, मूलधन, P बराबर मूलधन। और आर को क्या कहेंगे, आर को कहेंगे दर यानी कि रेट। और एन क्या है यहाँ पर, एन है आपको समय। तो सभी को यहाँ पर देख लीजिए कितना कितना क्या है। आपको मूलधन दिया हुआ कितना, दस हज़ार रुपया, ठीक है, कितना है, दस हज़ार रुपया। तो यहाँ पर लिखेंगे दस हज़ार। और उसके बाद आपको यहाँ पर दर दिया हुआ कितना, दस प्रतिशत, तो यहाँ पर लिखिए दस प्रतिशत। और समय कितना है, दो वर्ष, तो यहाँ दो वर्ष हो जाएगा। अब इन सभी को ये जो सब ये यहाँ पर लिखे हैं, इसको इस फार्मूला में जब बैठा देंगे तो हम लोग को मिश्रधन प्राप्त होगा। तो मिश्रधन प्राप्त होगा तो हम लोग को जब ब्याज निकालना होगा तो क्या करेंगे, मिश्रधन में मूलधन को घटा देंगे। ये मूलधन जितना रुपया है इसको घटा देंगे तो हम लोग को सिर्फ ब्याज प्राप्त होगा। तो यहाँ पर चलिए लिखिए क्या होगा, दस हज़ार गुना वन प्लस आर कितना है तो दस है और बट्टा में एक सौ, समय एन जो है क्या है, समय है, तो एन समय है तो एन क्या है, दो वर्ष, तो यहाँ पर होगा दो, ठीक है। चलिए आगे कीजिए। अब यहाँ पर देखिए ब्रैकेट के अंदर का क्रिया करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, नीचे बचा क्या एक बट्टे दस, ये देखिए भिन्न का जोड़ के रूप में आ जाएगा। तो हम लोग एक स्टेप और आगे बढ़ाते हैं।
ये होगा क्या, वन प्लस सॉरी ये हो जाएगा दस प्लस एक बट्टा में दस। कैसे होगा, क्योंकि इसका इसका एलसीएम होगा दस, तो यहाँ पर एक जो है दस से गुना हो जाएगा और यहाँ पर सिर्फ एक बचा तो एक यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। और दो है पावर में तो दो लिख दीजिए। चलिए अब और आज एक स्टेप आगे बढ़ाते हैं तो दस हज़ार यहाँ पर है क्या, दस एक ग्यारह, ग्यारह बट्टा में दस, इसका स्क्वायर है। तो हम लोग एक स्टेप और आगे बढ़ा करके इसको लिख सकते हैं क्या, इसको दो बार लिख सकते हैं, ग्यारह बट्टे दस चूँकि स्क्वायर है तो दो बार लिख सकते हैं आसानी से। तो यहाँ पर अब क्या होगा, यहाँ पर अब होगा क्या, देखिए इस दस से दो जीरो कट जाएगा, यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग को जो बचा है ऊपर में, यहाँ पर एक सौ बचा, गुणा में ग्यारह बचा और गुणा में क्या बचा, फिर से ग्यारह बचा, है ना। अब देखिए सभी को जब आपस में गुणा करेंगे, ग्यारह गुना ग्यारह करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ इक्कीस और दो जीरो है यहाँ पर लगाना लगा हुआ तो दो जीरो लगा दीजिए, तो बारह हज़ार एक सौ रुपया जो आया ये क्या आया, मिश्र धन आया, मिश्र धन। कहने का मतलब इसमें जो है क्या है, ब्याज भी है और मूलधन भी है। तो हम लोग को सिर्फ ब्याज निकालना है, तो इसलिए ब्याज बराबर क्या हो जाएगा, तो ब्याज बराबर हो जाएगा क्या, आ, कितना है मिश्र धन, बारह हज़ार एक सौ और माइनस करेंगे दस हज़ार को, तो यहाँ पर दस हज़ार दे दीजिए, ठीक है। जब दोनों को घटाएंगे तो ये हो जाएगा इक्कीस सौ रुपया, इक्कीस सौ रुपया। ये हम लोग का ब्याज आया किसका, बैंक का दो साल में, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो से मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बैंक ka byaj और gaw ka byaj दोनों में अंतर समझ गए होंगे कि किस तरीके से gaw ka byaj nikala jata hai और किस तरीके से bank ka byaj nikala jata hai. तो आज भर के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।